Exercise 5.1 का जो नाइन्थ प्रॉब्लम है, इसमें एक फिगर दिया हुआ है और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछा है। तो ये क्वेश्चंस जो है पाँच छः क्वेश्चंस है, मैं इसको आपको डायग्राम के साथ में वाइट बोर्ड में एक्सप्लेन कर देता हूँ तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में ये डायग्राम दिया हुआ है। अब क्वेश्चन में जाने से पहले इस डायग्राम को पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो लाइन आपस में एक दूसरे को पहले काट रहे हैं। एक लाइन है ए बी, दूसरा लाइन है सी डी। सेम डायग्राम आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। ए और बी जो है सी और डी को एक पॉइंट पे काट रहे हैं, उस पॉइंट का नाम है ओ। अब यहाँ पर आप देखोगे तो अगर सिर्फ इन दोनों लाइन के बारे में बात करें तो चार एंगल बन रहे हैं। एक एंगल ए ओ डी है, दूसरा एंगल ए ओ सी है, तीसरा एंगल सी ओ बी है और चौथा एंगल बी ओ डी है। अब आप देखोगे तो यहाँ पर एंगल सी ओ बी को एक रे काट रहा है, उस रे का नाम है ओ ई। और ये जो एंगल था एंगल सी ओ बी, ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। कौन सा दो part? Angle C O E, angle E O B. अब आप यहाँ पर पांच एंगल देख सकते हो। एंगल वन है angle A O C, angle two हो गया सी ओ ई, ठीक है, और एंगल ई ओ बी को एंगल थ्री का नाम दिया गया है, एंगल डी ओ बी का नाम है एंगल फोर और एंगल डी ओ ए या ए ओ डी का नाम एंगल फाइव है। अब इतना समझ में आ गया होगा आपको कि कौन सा एंगल कहाँ पर है। अब देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें क्या पूछ रहा है। तो जो नाइन्थ का पहला प्रॉब्लम है वो पूछ रहा है is angle one adjacent to angle two. ये जो एंगल वन है और ये एंगल टू है, तो वो पूछ रहा है क्या एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट एंगल है। exercise 5.1 के पहले क्वेश्चन में मैं आपको बता चुका हूँ कि एडजेसेंट एंगल क्या होता है। एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। जब कोई भी रे किसी एंगल को दो पार्ट में डिवाइड करे और वहाँ पर दो एंगल बन जाए जो कि एक आर्म को शेयर कर रहे हों और उनका एक कॉमन वर्टेक्स हो, तो यहाँ पर देख लेते हैं ए ओ सी और ई सी ओ ई, ये दो एंगल है, ठीक है। पहले हमारे पास ए ओ ई सी जो है उसका नाम एंगल वन है और एंगल सी ओ ई का नाम एंगल टू है। ये जो रे है ओ सी, ये दोनों एंगल को शेयर कर रहा है, दोनों एंगल इस रे को शेयर कर रहे हैं। कैसे? एंगल वन में ए ओ सी है यानी कि ओ सी हो गया, और एंगल टू में भी सी ओ ई है तो ओ सी यहाँ पर भी है, ठीक है। एक पॉइंट तो हमारा श्योर हो गया कि कॉमन रे को ये लोग या फिर कॉमन आर्म को दोनों एंगल शेयर कर रहे हैं। दूसरा ज़रूरी पॉइंट ये है कि उनका एक कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए, एक कॉमन कॉर्नर होना चाहिए। वर्टेक्स का मतलब कॉर्नर।
तो यहाँ देखोगे जो O है ये इनका कॉमन पॉइंट है, यहीं से एंगल AOC भी बन रहा है और एंगल AOE भी बन रहा है। तो हम बोल सकते हैं कि yes angle 1 is adjacent to angle 2, yes angle 1 is adjacent to angle 2। ठीक है, इसका सेकेंड प्रॉब्लम देखते हैं। सेकेंड प्रॉब्लम में दिया हुआ है is angle AOC adjacent to angle AOE। Same चीज़ पूछा है, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में एंगल 1 और एंगल 2, अ, नाम दे दिया था, यहाँ पर पूछ रहा है AOC, AOC और दूसरा एंगल है AOE, AOE। यहाँ पर डिफरेंस देख लो, पहले क्वेश्चन में AOC COE के बारे में पूछ रहा था, यहाँ पर AOC और AOE के बारे में पूछ रहा है। तो हमको कंफ्यूज नहीं होना है, सिर्फ एडजेसेंट एंगल का प्रॉपर्टी ध्यान में रखना है। प्रॉपर्टी क्या है, दो एंगल का एक कॉमन, अ, आर्म होना चाहिए और एक कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए। तो वर्टेक्स जो है इनका कॉमन है, इसी कॉर्नर पॉइंट से ये लोग स्टार्ट हो रहे हैं। AOC में भी O आ रहा है और AOE में भी O आ रहा है, पर दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है एक कॉमन आर्म उनका होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखोगे तो AOC ये एक एंगल है और AOE ये एक एंगल है, तो इनका जो वर्टे जो, अ, एंगल है वो कॉमन आर्म को शेयर नहीं कर रहा है, कोई भी, अ, ऐसा आर्म नहीं है जिसको ये लोग, अ, शेयर कर रहा हो दोनों एंगल। अगर कॉमन होना होता तो OC common point होता और ये दोनों एंगल एक दूसरे को डिवाइड कर रहे होते। ठीक है, यहाँ पर AOC और AOE के बारे में बात कर रहा है, समझ गए। ये बड़े वाले एंगल, इस वाले एंगल के बारे में पूछ रहा है, क्या ये एंगल इस एंगल के वर्ट, अ, इस एंगल के एडजेसेंट है? तो इसका आंसर होगा नो, क्योंकि ये किसी, ये कॉमन वर्टेक्स को तो ज़रूर शेयर कर रहे हैं, मगर ऐसा कोई कॉमन आर्म नहीं है इनके बीच में जो इस एंगल को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हो या फिर उसको इन लोग शेयर कर रहे हो। तो इसका आंसर आएगा no, angle AOC is not adjacent to angle AOE। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसका थर्ड प्रॉब्लम देखते हैं। थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड बोल रहा है do angle COE and EOD form a linear pair. अब मैं लीनियर पेयर के बारे में आपको बता चुका हूँ, जब भी दो एडजेसेंट एंगल के नॉन कॉमन, अ, साइड्स जो हैं, नॉन कॉमन लाइंस जो हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो वो लीनियर पेयर कहलाता है। और ये सिंपल लैंग्वेज में समझ लो तो ये कि जो उनका नॉन कॉमन पॉइंट है वो 180 डिग्री का होना चाहिए। नॉन कॉमन जो लाइन है वो 180 डिग्री का होना चाहिए। 180 डिग्री कैसे होता है? कोई भी स्ट्रेट लाइन जो कहीं से बेंड ना हो, कहीं पर मुड़ ना रहा हो, कोई भी स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री का होता है। अगर आप अपने प्रोटेक्टर से मेजर करोगे, किसी भी स्ट्रेट लाइन का मेजरमेंट 180 डिग्री होता है। तो अब क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन में दो एंगल जो पूछा है, पहला एंगल है सी ओ ई, आप देखोगे सी ओ ई, और जो दूसरा एंगल है वो है E O D, E O D. तो सबसे पहले हमको तो ये चेक करना है क्या ये एडजेसेंट है। अगर आप देखोगे तो सी ओ ई और ई ओ डी में ओ जो है कॉमन वर्टेक्स है, यानी कि इनका कॉमन कॉर्नर पॉइंट है, दोनों ओ को शेयर कर रहे हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़, ओ ई जो है इनका कॉमन आर्म है, सी ओ ई ई ओ डी, यानी कि इस लाइन को जो ओ ई रे है वो दो पार्ट में, दो एंगल में डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब ये सी ओ ई और ई ओ डी आपस में एक दूसरे के एडजेसेंट है। अब हमको देखना है क्या ये लीनियर पेयर है, तो ये देखना है कि ये जो एडजेसेंट एंगल सी ओ ई और ई ओ डी है, इनके जो दो नॉन कॉमन लाइंस हैं वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है या नहीं। तो ओ ई जो है इनका कॉमन आर्म है और O C O D non common arm है। नॉन कॉमन आर्म है तो देखो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये इस डायरेक्शन में जा रहा है। ये आप अगर मेजरमेंट करेंगे इसको तो ये 180 डिग्री का होगा, यानी कि ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि सी ओ ई और ई ओ डी जो है वो लीनियर पेयर बना रहे हैं। इसका आंसर होगा yes, they form a linear pair. अब आगे देखते हैं इसका फोर्थ क्वेश्चन में क्या पूछा है। फोर्थ बोल रहा है are angle B O D and D O A supplementary. Angle B O D और एंगल डी ओ ए, क्या ये दोनों आपस में सप्लीमेंट्री हैं? हमको पता है सप्लीमेंट्री क्या होता है, जब दो एंगल का मेजरमेंट 180 डिग्री हो, तो सम का, दो एंगल का सम जो है 180 डिग्री हो तो वो सप्लीमेंट्री हो जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बी ओ डी और डी ओ ए दो एंगल है, अगर इसमें से आप इस लाइन को हटा दो तो ये लाइन स्ट्रेट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर आप एंगल 5 और एंगल 4 को ऐड कर लेते हो, एंगल 5 प्लस एंगल 4, तो उनका मेजरमेंट 180 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि अगर एंगल 5 और एंगल 4 को जोड़ दोगे तो नया जो एंगल बनेगा वो होगा ये कंप्लीट, ये लाइन बीच से हट जाएगा, कंप्लीट एक एंगल बन जाएगा, और स्ट्रेट लाइन हमेशा 180 डिग्री का होता है। तो angle 4 plus angle 5 is equals to 180 degree, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि yes angle B O D and angle D O A are supplementary. आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ प्रॉब्लम देखते हैं। फिफ्थ में दिया हुआ है are is angle 1 vertically opposite to angle 4। अब यहाँ देखते हैं एंगल 1, ये है एंगल 1 और एंगल 4, ये एंगल 4। आप देख सकते हो दोनों का एक कॉमन वर्टेक्स है, दोनों जी-, अ, ज़ीरो से स्टार्ट हो रहे हैं और दोनों ही वर्टिकली एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। एंगल 1 है ये ए ओ सी और एंगल 4 जो है वो डी ओ बी है। तो आप बोल सकते हो yes, angle 1 and angle 4 are vertically opposite angles. Next देखते हैं इसका सिक्स्थ प्रॉब्लम, लास्ट प्रॉब्लम है। ये बोल रहा है what is the vertically opposite angle of angle 5। अब आप यहाँ देखते, देखोगे तो एंगल 5 ये है, ठीक है, ए ओ डी, ए ओ डी जो है वो एंगल 5 है, तो इसका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल होगा सी ओ बी, ठीक है, ये ए ओ डी हो गया। अब इसका वर्टिकली ऑपोजिट, वर्टिकली ऑपोजिट का मतलब इसका मिरर इमेज, ठीक है। अगर आप यहाँ एक मिरर रख दो तो ए ओ ई का जो वर्टिकली ऑपोजिट होगा, जो उसका मिरर इमेज बनेगा वो होगा सी ओ बी, ठीक है। तो इसका आप लिख सकते हो आंसर सिक्स्थ में angle C O B, C O B is vertically opposite angle of angle 5 या फिर और एंगल, अ, ए ओ डी, ठीक है। आप एंगल 5 भी लिख सकते हो, एंगल ए ओ डी भी लिख सकते हो। ये हो गया exercise 5.1 का नाइन्थ क्वेश्चन।